हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे चैनल जिसका नाम है Dream Pathshala. उम्मीद करता हूं आप सभी ने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें, जिससे आपको इस चैनल की सारी नोटिफिकेशन मिलती रहें। अभी हमारे चैनल पर English चल रही है, अकाउंट्स चल रही है, मैथ्स चल रही है। इसके अलावा करंट अफेयर्स हमारे चैनल पर शुरू होने वाली है, हिस्ट्री, पॉलिटी, हम सभी सब्जेक्ट्स लेकर आ रहे हैं जो कि बहुत ही एक्सपर्ट्स द्वारा बनाई गई हैं। तो मौका मत जाने दीजिए, फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें, ये हमारे लिए एक मोटिवेशन का काम करती है। तो आगे बढ़ते हैं। अब तक हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़ लिया था identification of noun, ठीक है। बाकी हमने नाउ पढ़ लिया था पूरा, identification of adjective, identification of verb, use of be form, use of have form, ये सब हमने पढ़ लिया था। अब आज मैंने आपको कल की वीडियो में पिछले लेक्चर में बताया था कि कल से हम एक नया कंसेप्ट लेकर आने वाले हैं। तो आज से मैं basic English की शुरुआत कर रहा हूँ। मेरे पास कुछ लोगों के मैसेज आए कि सर अभी प्रैक्टिस और कराइए, तो प्रैक्टिस खत्म नहीं होगी, टॉपिक्स चलते रहेंगे, साथ साथ एक ना एक वीडियो पर वीक, एक वीडियो स्पेशली प्रैक्टिस सेशन के लिए तैयार रहेगी। तो शुरू करते हैं। ये है लेक्चर नंबर टेन। बिल्कुल टेंशन मत कीजिए, ये सीरीज चलती रहेगी, बस आपका काम है लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का सेशन। हमने identification of noun पढ़ लिया था, जिसमें हमने ये पढ़ा था कि जो भी वर्ड पजेसिव वर्ड के बाद व्हाट का जवाब दे वो noun कहलाता है। तुम्हारा व्हाट, तुम्हारा व्हाट, ये हमने सीखा था। बहुत अच्छे से आप समझ भी गए थे कि noun को आइडेंटिफाई कैसे करते हैं। तो आज हम लेकर आए हैं noun के टाइप। देखिए, आपने जो पिछला पढ़ा आपको लग रहा होगा कि ये फर्स्ट चैप्टर अब शुरू हो रहा है, फर्स्ट चैप्टर शुरू हो रहा है, लेकिन विदाउट बेस जो मैंने आपका पिछले पाँच छः सात नौ लेक्चर्स में जो कराया है, आज ये दसवां लेक्चर है। पिछले नौ लेक्चर्स में जो आपका कराया है वो मैंने कराया है आपका बेस। क्लियर है? उस बेस के बिना आप कुछ भी समझिए ये रट्टा लगेगा, कोई यूजफुल नहीं रहेगा। तो आप पहले जाकर उन नौ लेक्चर्स को जरूर देखिए। क्लियर है? तो अब देखिए, हम बात कर रहे हैं कि noun कितने टाइप की होती है। सबसे पहला है उसमें प्रॉपर noun. प्रॉपर noun क्या होता है? जो किसी के बारे में प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन दे। नाम से ही क्लियर है, प्रॉपर है तो प्रॉपर आपका मतलब क्या हो गया, किसी के बारे में प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन देना। अब प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन कैसे मिलेगी कि सर किसी पर्सन का, किसी पर्सन का, किसी प्लेस का, किसी थिंग का स्पेसिफिक, ये लोग जो है ना ये स्पेसिफिक होने चाहिए। अगर पर्सन है तो वो स्पेसिफिक हो, कोई प्लेस है तो वो स्पेसिफिक हो, और कोई थिंग है तो वो स्पेसिफिक हो। एग्जाम्पल्स बताते हैं।
एग्जाम्पल इसका है राम, रहीम, श्याम, मोहन, सीता, गीता, जो किसी का नाम रिप्रेजेंट करें। अगर मैं बोलूं कि वहां एक लड़का खड़ा है, ठीक है, तो आप ये समझ पाएंगे सिर्फ कि एक वर्ग, कोई एक क्लास है कि मतलब या तो बॉय था या गर्ल था, तो मैंने उसमें से ये स्पेसिफाई कर लिया कि ये कोई बॉय है, लेकिन बॉय तो करोड़ों हैं, उन बॉय में से ये कौन सा है जिसे आप जानते हैं, तो आप क्या बोलेंगे, इसका नाम क्या है। तो जो noun प्रॉपर नाम बताए वो होती है प्रॉपर noun. जैसे राम, अब मैंने बोला एक लड़का खड़ा है, उसकी जगह मैं बोलूं राम खड़ा है, तो मैंने उस आदमी को प्रॉपरली आइडेंटिफाई कर दिया इन ए प्रॉपर मैनर, ठीक है, कि वो राम है। तो इसी तरीके से कोई भी अगर नाम मिलेगा मुझे तो वो नाम क्या होगा, प्रॉपर noun. जैसे दिल्ली है, जयपुर है, किसी का भी कोई टाउन है, फरीदाबाद है, कोई भी टाउन है, वो टाउन क्या है, एक प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन है। इसी की जगह मैं बोल दूं कि कंट्री है, अगर वर्ल्ड के सेंस में देखूं तो कंट्री प्रॉपर noun बन जाएगा। इंडिया बोला, इंडिया प्रॉपर noun बन गया। लेकिन इंडिया के सेंस में देखूं तो उसके अंदर आने वाली सिटी जो है, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूं, ठीक है, दिल्ली में रहता हूं तो दिल्ली मेरा प्रॉपर noun बन गया। अगर मैं बोलूं इंडिया में रहता हूं तो वर्ल्ड के रेस्पेक्ट में इंडिया प्रॉपर noun बन गया। तो ये थोड़ा रिलेटिवली चलता है, क्लियर है। तो जैसा कि मैंने बताया कोई पर्सन, प्लेस, थिंग स्पेसिफिक होना चाहिए। जैसे ताजमहल, अगर मैं बात करूं कि मैंने कोई मॉन्यूमेंट देखा, मॉन्यूमेंट मतलब स्मारक देखा, तो वो क्या हो गई, एक क्लास हो गई। मॉन्यूमेंट कुछ भी हो सकता है, इतने सारे मॉन्यूमेंट हैं इंडिया में तो भरे पड़े हैं, इंडिया में कमी थोड़ी ना है, इंडिया बहुत इतना कल्चरल डाइवर्सिफिकेशन है यहाँ पर, तो मॉन्यूमेंट कोई भी हो सकता है। लेकिन मैं अगर स्पेसिफिक बात करूं ताजमहल की, तो उसने क्या कर लिया, आइडेंटिफाई कर दिया प्रॉपर मैनर में, तो वो क्या हो गई, प्रॉपर noun. क्लियर है। अब इसका डिफरेंस आप समझिए कॉमन noun के साथ। कॉमन noun क्या होती है, कॉमन noun होती है name of class of a person, place, thing. वहां हम बात कर रहे थे स्पेसिफिक पर्सन की, और यहां मैं बात कर रहा हूं क्लास की। ये डिफरेंस होता है, इसे आपको समझना जरूरी है। जैसे बॉय, गर्ल, मैन, वुमेन, ये क्या हो गए, एक क्लास को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि वो एक आदमी है, वो एक औरत है। अब औरत कोई भी हो सकती है, आदमी कोई भी हो सकता है, लड़का लड़की कोई भी हो सकता है। तो ये एक क्लास को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और इसमें ही अगर मैंने नाम डाल दिया तो वो एक प्रॉपर स्पेसिफिक पर्सन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। क्लियर है। एनिमल, एनिमल हजारों होते हैं, लेकिन उनमें से कोई भी एक ब्रीड उठा ली मैंने, ठीक है, प्रजाति उठा ली, तो वो प्रॉपर noun हो गई। सिटी, सिटी कोई सी भी हो सकती है, उस सिटी में से मैंने अगर नाम दे दिया तो वो प्रॉपर noun हो गई। मॉन्यूमेंट, मैंने अभी मॉन्यूमेंट और ताजमहल का डिफरेंस बता दिया, सिटी और जयपुर का डिफरेंस बता दिया। एनिमल में आप कोई भी ऐड कर लीजिए, आपके घर का कोई कुत्ता है उसका नाम है, ठीक है, या फिर कोई लेब्राडोर वगैरह है, जर्मन शेफर्ड है, कोई भी ब्रीड हो सकती है, तो वो अगर मैं स्पेसिफिक ब्रीड की बात करूंगा तो वो प्रॉपर noun हो जाएगी, अदरवाइज मैं किसी डॉग की, किसी एनिमल की बात करूंगा तो वो कॉमन noun हो जाएगी। डिफरेंस समझ आता है? बहुत आसान है समझना, बस आप दिमाग लगा कर बैठे रहिए। इसके बाद दो और हैं, मटीरियल noun, कलेक्टिव noun. ठीक है, noun बहुत टाइप की हैं, अभी हम पढ़ेंगे, मैं आपको बताऊंगा। देखिए मटीरियल noun क्या होती है, जो किसी मटीरियल के बारे में बताए। ये क्या होता है सर? अरे कोई मटीरियल हो गया, कोई सब्सटेंस हो गया, मतलब जैसे सोना, चांदी, पीतल, तांबा, ये क्या हो गए? मटीरियल हो गए। ठीक है, और कोई सब्सटेंस जैसे एयर, हवा, पानी, बिजली, ठीक है, सनलाइट, कोई भी चीज़ ऐसी हो गई तो वो क्या हो जाएंगी? सारी मटीरियल noun हो जाएंगी। मटीरियल मतलब एक धातु, धातु ही बोल सकते हो या इसे बोल सकते हो जिसे आप एक हिसाब से टच कर सको, ठीक है, जो किसी चीज़ से बनी हुई हो वो मटीरियल है। अब कपड़ा भी आ सकता है उसमें, कपड़ा भी किसी चीज़ से बना हुआ है, कोई लकड़ी भी आ सकती है, कुछ भी चीज़ है जो किसी मटीरियल से बनी हुई है। ठीक है, धातु को हो सकता है आप मेटल के सेंस में ले जाएं, लेकिन मटीरियल का मतलब क्या होता है? जो किसी भी चीज़ से बनी हुई है, किसी तत्व, किसी पदार्थ से बनी हुई है। ठीक है, इसीलिए मैंने आपको लकड़ी, प्लास्टिक, इन सब के एग्जाम्पल दे दिए। क्लियर है? और आता है हमारा कलेक्टिव noun. कलेक्टिव noun क्या होता है? नाम से ही जैसा पता लग रहा है, एक कलेक्शन, जहां पर एक कलेक्शन के बारे में आइडिया लगे हमें, तो group of creatures, places, things, जैसे जैसे पुलिस, पुलिस। अब देखिए मैं इनका आगे डिफरेंस भी बताऊंगा, पुलिस के साथ इस भी यूज होता है और पुलिस के साथ आर भी यूज होता है। लेकिन पुलिस क्या कर रहा है, जैसे ही मैंने पुलिस बोल दिया तो एक पूरे के पूरे डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, उन लाखों लोगों को रिप्रेजेंट कर रहा है, उन लाखों पुलिस वालों को रिप्रेजेंट कर रहा है जो इस देश की सेवा में लगे हुए हैं। आर्मी की बात करी तो भी सेम चीज़ है, डॉक्टर्स की बात करी, पोस्टमैन की बात करी, किसी भी कम्युनिटी की बात की मैंने, तो वो क्या हो जाएगा? कलेक्टिव noun. कि मतलब मैंने एक वर्ड बोला लेकिन पूरी की पूरी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर दिया। अब वो कम्युनिटी किसी से रिलेटेड हो सकती है, ठीक है, मैं रिलीजन की बात नहीं कर रहा हूँ, वो कुछ भी हो सकता है, जिसलिए मैंने आपको पुलिस, आर्मी, डॉक्टर, टीचर, कोई भी हो सकता है, ठीक है। अब बात करें प्लेसेस की, तो प्लेसेस, स्टेट, स्टेट क्या है? सिटीज का कलेक्शन, टाउन्स का कलेक्शन, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट्स का कलेक्शन। तो क्या हो गया? स्टेट कलेक्शन, क्या काम करेगा? कलेक्टिव noun का काम करेगा। कंट्री, कंट्री क्या है? Collection of states. तो इस तरीके से समझिए कलेक्टिव noun क्या हो गई, जो कलेक्शन है। कलेक्शन किस चीज का? उससे छोटी छोटी चीजों का कलेक्शन, जो छोटी छोटी चीजें उनसे मिलकर बनी है।
जैसे स्टेट पढ़ ली और कंट्री पढ़ ली। अब दो वर्ड आते हैं, फ्लीट और हर्ड। फ्लीट क्या होता है? जहाजों का बेड़ा। F L double E T, याद कर लीजिएगा, वन वर्ड में बहुत आया हुआ है प्रीवियस ईयर्स में और आगे भी आने की उम्मीद है। फ्लीट क्या होता है? जहाजों का बेड़ा। फ्लीट के साथ भी इस भी आता है और आर भी आता है। इसी तरीके से हमने बात की herd, H E R D, herd. Herd क्या होती है? जहां मवेशियां वगैरह होती है ना, मवेशियां सुनिए, उनका झुंड जो होता है वो होता है हर्ड। क्लियर है? अब मैं आपको थोड़े से डिफरेंस बताता हूं। देखिए, मैंने बात की पुलिस की, ठीक है, मैंने बात की लोगों की, मैंने बात की अलग-अलग कम्युनिटी की। अब मैंने बताया कि इनके साथ इस भी आता है और इनके साथ आर भी आता है। तो बाकी noun हम पढ़ेंगे, अभी हमें एब्स्ट्रैक्ट noun पढ़नी है, ठीक है, काउंटेबल अनकाउंटेबल noun पढ़नी है, लेकिन साथ-साथ चलते चलते मैं आपको इन सब का डिफरेंस बताता चलता हूँ कि देखिए, आपने वर्ड पीपल तो सुना होगा, पीपल तो जनरली हम यूज़ करते ही करते हैं, ठीक है, लेकिन आपने पीपल्स सुना है? पीपल्स भी यूज़ होता है। जनरली आप जब English में बोलते हैं तो पीपल बोलेंगे, लेकिन पीपल्स कहाँ यूज़ होगा? जब हम डिफरेंट कम्युनिटीज़ की बात करें, डिफरेंट कंट्रीज़ के लोगों की बात करें, तो वहाँ क्या यूज़ होगा? पीपल्स। याद रखिएगा इस चीज़ को, सुनने में बड़ी अटपटी लगती है अगर आपने अब तक नहीं सुनी है, लेकिन पीपल्स यूज़ होता है। जैसे peoples of India and America, ठीक है, तो वहाँ आएगा पीपल्स, क्योंकि वो डिफरेंट कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। इस तरीके से डिफरेंट कम्युनिटीज़ को अगर रिप्रेजेंट करें तो वहाँ भी पीपल्स आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से एक वर्ड होता है क्राउड। अब क्राउड क्या होता है? क्राउड अपने आप में एक प्लूरल वर्ड है। क्राउड का मतलब क्या हो गया? भीड़। क्लियर है? क्राउड का मतलब क्या हो गया? भीड़ हो गया। अब भीड़ तो हो गया, लेकिन भीड़ में भी इज और आर दोनों लगते हैं। कैसे सर? देखिए, अगर मैं एक क्राउड की बात करूं, जैसे बहुत सारे लोग आ रहे हैं, बहुत सारे लोग एक झुंड बनाकर आ रहे हैं, तो उसे मैं बोलूंगा, क्या बोलूंगा? Crowd is coming, crowd is supporting, ठीक है। लेकिन आमने सामने की लड़ाई हो रही है, आमने सामने की, तो वहां पर क्या है, एक झुंड इधर से आया, एक झुंड इधर से आया, तो वो क्या हो गई, दो क्राउड हो गई। समझ रहे हैं, दो क्राउड हो गई। तो मैंने रिप्रेजेंट किया कि ये क्राउड मेरी है, ये क्राउड मेरी नहीं है, ठीक है, समझ रहे हैं। जैसे दो क्राउड हैं अलग अलग, आपने कई मूवीज में देखा होगा ना कि इधर से दस लोग आ रहे हैं, इधर से दस लोग आ रहे हैं, तो वो क्या है, ये क्राउड और ये क्राउड। तो उसके लिए हम यूज करेंगे क्राउड्स।
Crowds are there, one of them is supporting me, the other one is, other one is not supporting me. Clear है? तो वहां क्या यूज होगा? Crowds are. Clear होता है? चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी तरीके से मैंने बताया फ्लीट। फ्लीट क्या होता है? जहाजों का बेड़ा। उसके लिए भी मैंने आपको बताया कि फ्लीट के साथ भी इज आएगा और आर भी आएगा। फ्लीट मतलब एक जहाजों का बेड़ा, और टू फ्लीट, थ्री फ्लीट्स मतलब दो तीन जहाजों के बेड़े। तो two fleets of ships are coming, one fleet, a fleet is coming. ठीक है, तो अ फ्लीट जब आएगा, देखिए वैसे ये ग्रुप को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये कलेक्टिव noun हो गई, तो उस कलेक्टिव noun के लिए इसका यूज कर लिया। लेकिन कलेक्टिव noun भी अगर दो तीन है तब तो हमें आर का यूज करना पड़ेगा ना। तो इस तरीके से खेल चलता है। अब आगे देखते हैं पुलिस। पुलिस क्या होता है? पुलिस में भी इज और आर आता है। कैसे सर? अब इन चीजों को समझना। पुलिस और टीम ये सेम काम करते हैं, सेम काम करते हैं। जैसे पुलिस में इज कब होता है? जब किसी डिपार्टमेंट की, पूरे पुलिस डिपार्टमेंट की बात करूं, as an organisation, as an institution अगर मैं उनकी बात करूं तो वहां आएगा इज। जैसे police is investigating the matter, तो अगर मैं बोलूं police is investigating the matter, इसका मतलब क्या हो गया कि पुलिस डिपार्टमेंट इन्वेस्टिगेट कर रहा है। CBI is investigating the matter, तो सीबीआई डिपार्टमेंट इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। क्लियर है? देखिए इन्वेस्टिगेट जो होता है ना वो अपने पास डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लेगा, ठीक है ना। इसी के जगह अगर आ जाता ना इंक्वायर, तो इंक्वायर के साथ आता इनटू। ये मैं आपको इन्वेस्टिगेट वर्ड दिखा इसलिए मैं आपको बता देता हूँ, साथ में इसको लिख लीजिएगा। इंक्वायर अपने साथ फिक्स प्रपोजिशन इनटू लेता है। तो police is investigating the matter और police is inquiring into the matter. Clear है? याद रखिएगा इस चीज को। और पुलिस का आर की फॉर्म में यूज कब होगा? पुलिस का आर की फॉर्म में यूज होगा जब पुलिस को इंडिविजुअल बंदों के बारे में बात की जाए, पुलिस के इंडिविजुअल लोगों के बारे में बात की जाए। जैसे पुलिस आर पेट्रोलिंग। पेट्रोल का मतलब क्या होता है? पेट्रोल का मतलब होता है गश्त देना, जो रात को देते हैं ना जनरली पुलिस की गाड़ी होती है, है ना, पीसीआर वगैरह जो चलती हैं। तो पुलिस आर पेट्रोलिंग, इसका मतलब क्या है? पुलिस डिपार्टमेंट नहीं, पुलिस के लोग पेट्रोलिंग कर रहे हैं। I hope समझ में आया होगा, बहुत प्यार से समझाने की कोशिश कीजिए। एक और एग्जांपल देख लीजिए, police are enjoying the festival, इसका मतलब है पुलिस वाले एंजॉय कर रहे हैं, पुलिस डिपार्टमेंट नहीं कर रहा है, पुलिस वाले कर रहे हैं। अब पुलिस वाले कोई भी हो सकते हैं, पुलिस डिपार्टमेंट में पूरा पुलिस डिपार्टमेंट आ जाएगा, याद रखिएगा इस चीज को। इसको और आप समझ पाएंगे जब मैं आपको टीम का एग्जाम्पल समझाता हूं। टीम में भी इज भी आता है और आर भी आता है। अगर मैं बात करूं टीम की एज अ होल, तो टीम इज प्लेइंग।
और अगर मैं बात करूं टीम के इंडिविजुअल बंदे की, तो team are shopping. Team are shopping का मतलब क्या है, वो जब शॉपिंग कर रहे हैं तो वो एज अ टीम शॉपिंग नहीं कर रहे हैं, वो इंडिविजुअल इंसान की तरह शॉपिंग कर रहे हैं। डिफरेंस समझ में आता है, क्लियर है? तो टीम इज प्लेइंग, तब वो एज अ ग्रुप खेलेंगे, एज अ होल खेलेंगे, ठीक है, अपने देश को रिप्रेजेंट करेंगे। लेकिन टीम आर शॉपिंग का मतलब क्या है, वो इंडिविजुअल, अकेला अकेला, ठीक है। जैसे विराट कोहली को आपने देखा होगा, कई लोग होते हैं के एल राहुल वगैरह, उनको शॉपिंग करते हुए आपने देखा होगा, काफ़ी वीडियोस आती हैं। तो उस केस में क्या होता है, वो इंडिविजुअल शॉपिंग कर रहे हैं, तो वो क्या होगा, टीम आर शॉपिंग। ये कब यूज करेंगे, जैसे आपने टीम मैनेजमेंट को फ़ोन किया, टीम के मैनेजर को फ़ोन किया कि मुझे टीम से बात करनी है, तो वो क्या बोलेंगे, टीम आर शॉपिंग। इसका मतलब क्या है, टीम के लोग शॉपिंग कर रहे हैं। क्लियर है? इंडिया के साथ भी इज और आर आता है। अरे सर ये कैसे? देखिए वही चीज़ है, इंडिया को एज अ कंट्री अगर मैं बात करूं, India is, India has the largest written constitution world में। इंडिया का वर्ल्ड में, संसार में सबसे बड़ा लिखित संविधान है। ये पॉलिटी हम शुरू करने वाले हैं, उसमें बहुत जल्द आपके लिए ये चीज़ आएगी और जिस तरीके की आपको पॉलिटी पढ़ाई जाएगी ना, आप देखिएगा, मैच करके देखिएगा कि आपने अब तक जो पढ़ा है वो उससे मैच कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा। ठीक है, बहुत जल्द शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने आपको एक ब्रीफ दिया कि India has the largest written constitution, India का वर्ल्ड का सबसे बड़ा रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन है। तो वहाँ क्या है, एज अ कंट्री। और India have won the match, इसका मतलब क्या है, इंडिया के लोगों ने, समझ रहे हैं, इंडिया के लोगों ने। तो ये डिफरेंस है, ये मैंने आपको समझा दिया। अब दो टाइप की noun और होती हैं, ठीक है, उसके बाद काउंटेबल अनकाउंटेबल भी होती हैं। अभी देखते हैं कंक्रीट और कंक्रीट भी बोल सकते हैं और कंक्रीट भी बोल सकते हैं। कंक्रीट बोल लो इसको, और एब्स्ट्रैक्ट noun. कंक्रीट का मतलब क्या होता है, जनरली आप समझिए, कंक्रीट का मतलब क्या होता है। कंक्रीट का मतलब होता है कोई जैसे प्रूफ, मुझे जैसे बोलते हैं ना, मुझे ठोस, कंक्रीट का मतलब होता है एक तरीके से ठोस, मुझे कंक्रीट प्रूफ चाहिए इस चीज का, मुझे ठोस सबूत चाहिए इस चीज का, ठीक है। तो कंक्रीट का मतलब क्या होता है, जो चीज दिखे, जिस चीज को मैं प्रूव कर सकूं। तो कंक्रीट का मतलब क्या हो गया, फिजिकली जो चीज एग्जिस्ट करे, जो चीज आपको दिख रही है वो कंक्रीट noun है, जो चीज नहीं दिख रही वो एब्स्ट्रैक्ट noun है। सिंपल सा फंडा, सिंपल सा फंडा, जो चीज आपको दिख रही है वो कंक्रीट noun है, जो चीज आपको नहीं दिख रही वो एब्स्ट्रैक्ट noun है। समझ में आता है यहां तक? अब देखिए क्या एग्जाम्पल समझेंगे, मैंने आपको दोनों साथ में पढ़ा दिए हैं इसलिए थोड़ा कंफ्यूज मत हो जाइएगा। ये एब्स्ट्रैक्ट noun है जिसकी कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस नहीं होती है, ये सारी एब्स्ट्रैक्ट noun है, ये सारी कंक्रीट noun है। अब मैं आपको समझाता हूं, बहुत प्यार से समझिएगा। सबसे पहले मैंने बात की ऑनेस्टी की, ईमानदारी। क्या ईमानदारी दिखाई देगी?
आपको उसके शब्द दिखाई सुनाई दे सकते हैं, ठीक है। हम बात करते हैं ना यहाँ पे हमारी ज्ञानेंद्रियों की, ज्ञानेंद्रियों की बात करते हैं ना हम, जिसमें हमारा सुनना, देखना, ये सब इंक्लूड होता है। तो उसमें ऑनेस्टी आती है। ऑनेस्टी के केस में क्या होगा, ईमानदारी है ऑनेस्टी, ठीक है। क्या ऑनेस्टी आपको दिख सकती है या आप सुन सकते हैं? ऑनेस्टी के साथ में ऐसा कुछ हो सकता है, बताइए मुझे। ऑनेस्ट जब आदमी बन रहा है तो उसकी आवाज सुनाई दे सकती है आपको, क्लियर है, आवाज सुनाई दे सकती है। तो ऑनेस्टी एब्स्ट्रैक्ट noun हो गया, और उसकी आवाज, वॉइस जो हमें दिखाई दे सकती है, दिखाई नहीं देगी लेकिन सुनाई दे सकती है, मैंने ज्ञानेंद्रियों की बात की, तो उनमें से कोई भी एक्शन अगर हो रहा है तो वॉइस, वॉइस आपकी क्या हो गई, कॉन्क्रीट noun. इन सब का ना रिलेशन लगा के देखना जो मैंने आपको बताया है, तुम्हारा व्हाट, तुम्हारी वॉइस, तुम्हारी ऑनेस्टी, वो फंडा हर जगह चलेगा, ठीक है। अब सैडनेस, कोई आदमी दुखी है, दुखी है तो क्या उसकी सैडनेस दिखेगी या उसके आंसू दिखेंगे, बताइए। उसकी सैडनेस दिखेगी या उसके आंसू दिखेंगे? आंसू दिखेंगे तो आंसू क्या हो गए, कॉन्क्रीट noun, और सैडनेस क्या हो गई, एब्स्ट्रैक्ट noun. इसी तरीके से day, Sunday, Monday, Tuesday, birthday, है ना, कोई भी डे है, क्या वो डे दिख सकता है आपको? डे नहीं दिखेगा, लेकिन उस डे पर, जैसे मैंने आपको एग्जांपल ले लिया बर्थडे, किसी का बर्थडे है तो बर्थडे पर बर्थडे नहीं दिखता है आपको, बर्थडे नहीं दिखेगा, लेकिन उस पर लोगों ने जो कपड़े पहने हैं, उस पर जो लोग आए हैं, उस पर जो बैलून वगैरह फुलाए हैं, उस पर जो केक आया है, जो पार्टी हुई है, वो चीज़ दिखेंगी। तो ये सब क्या हो गए, ये सब क्या हो गए, कॉन्क्रीट noun, और डे क्या हो गया, एब्स्ट्रैक्ट noun. क्लियर है? लेकिन अगर आपको कंसेप्ट क्लियर है ना, वो वाला जो मैंने बताया तुम्हारा व्हाट वाला, तो आपको इन सब चीज़ों में दिक्कत आएगी ही नहीं, क्योंकि अगर आप इनका प्रैक्टिकल यूसेज देखें ना, तो आपको तो noun को आइडेंटिफाई करना है, और noun को आइडेंटिफिकेशन मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, सारे क्वेश्चन आपके वहां से निकल जाने हैं। इसके बाद मैंने बात की word I C S. Generally I C S लगा होता है ना, फिजिक्स, फिजिक्स, मैथ्स, साइंस, इस तरीके के जो आई सी एस लगने वाले वर्ड्स होते हैं, उनको अगर मैं एज अ सब्जेक्ट बात करूं, जैसे मैंने डिग्री की फिजिक्स में, मैंने डिग्री की, मैंने एमएससी की मैथ्स में, तो वो चीज़ दिख सकती है, वो मेरा एक फील्ड है कि इस फील्ड में मैंने की है, तो वो चीज़ तो नहीं दिख रही, लेकिन दिखेगा क्या, मैथ्स का फॉर्मूला, मैथ्स का फॉर्मूला दिख सकता है आपको। मैथ्स क्या है बेसिकली? कोई प्रॉब्लम है जिसके सॉल्यू जिसका कोई सॉल्यूशन निकालने का कोई फॉर्मूला वगैरह अवेलेबल है, यही मैथ्स है। तो मैथ्स एज अ फॉर्मूला जब आएगी तब उसे हम मानेंगे कॉन्क्रीट noun, लेकिन मैथ्स जब as a subject as a field आएगी तो उसे मानेंगे हम एब्स्ट्रैक्ट noun. इसके मैं एग्जाम्पल आपको सामने लेकर आऊँगा, ठीक है, चिंता मत कीजिए। और देखिए अगर आपके सामने आया चाइल्डहुड और चाइल्ड, अब इनमें डिफरेंस समझिए। चाइल्डहुड और चाइल्ड में क्या डिफरेंस है? चाइल्ड जो है वो तो दिख सकता है, लेकिन क्या चाइल्डहुड दिख सकता है? चाइल्डहुड नहीं दिखेगा। तो चाइल्डहुड क्या हो गया आपका एब्स्ट्रैक्ट noun, और चाइल्ड क्या हो गया आपका कॉन्क्रीट noun. क्लियर है दोस्तों? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब काउंटेबल अनकाउंटेबल noun से मैं आपको कल शुरू करूंगा, और इनको भी बेसिकली मैं आज आपको थोड़ा सा ब्रीफ दे देता हूँ, डिटेल में हम कल डिस्कस करूंगा। इसमें जीरंड इन्फिनेटिव का कंसेप्ट आता है, जीरंड हो गया, इन्फिनेटिव हो गया, पार्टिसिपल हो गया, वो सारी चीज़ें हो गई। तो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए मैंने आपको क्या बता रखा है कि सब्जेक्ट जो है और ऑब्जेक्ट जो है वहाँ पर noun का यूज़ होता है। तो noun, noun की जगह ही प्रोनाउन आ सकता है। राम बोल दूं या राम की जगह मैं उसको अगर दोबारा रिप्रेजेंट करना है तो मैं उसको ही बोल दूं, लेकिन रहा तो वो noun प्रोनाउन नहीं ना, noun प्रोनाउन जो है वो noun ही है, ठीक है। तो उनकी टेंशन मत लीजिए। noun प्रोनाउन का यूज हो सकता है सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट पर, लेकिन अगर, अगर मैं बात करूं playing is good for health, खेलना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है, तो सर हमने बात की थी जो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट में तो क्या आना चाहिए, noun प्रोनाउन। क्या प्लेइंग noun है? प्लेइंग तो noun नहीं है सर, आपने बताया तुम्हारा व्हाट, तुम्हारा प्लेइंग तो नहीं होता है। तो उस केस में क्या होता है कि जब प्लेइंग क्या है, एक वर्ब है, खेलना प्ले वर्ब है, वर्ब में आईएनजी लगा हुआ है, तो जब हम वर्ब को एज अ noun यूज करना चाहें या फिर वर्ब का एज अ noun जहां पर यूज होता है, तो उस केस में जीरंड या इन्फिनेटिव के फॉर्म में उसका यूज होता है। इनको हम जब टॉपिक आएगा ना जीरंड इन्फिनेटिव का, तब बहुत अच्छे डिटेल में देखेंगे, ठीक है। बाकी मैं आपको बता देता हूँ जीरंड में क्या होता है कि वर्ब जो होती है उसमें आईएनजी लग जाता है, और इन्फिनेटिव में क्या होता है, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जाती है। तो playing is good for health मतलब खेलना स्वास्थ्य के लिए अच्छा है। अब अच्छा है, इस केस में क्या हो रहा है कि यहाँ पर सब्जेक्ट आना चाहिए था, सब्जेक्ट आने के लिए noun आनी चाहिए थी, noun की जगह वर्ब आ रही है। तो उस वर्ब को जब मैं noun की जगह पर लगाना चाहूँगा तो उस केस में या तो आएगा जीरंड या आएगा इन्फिनेटिव।
क्लियर है? तो दोस्तों आज के लिए इतना ही रखते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए हमारे साथ, क्योंकि Dream Pathshala है आपके साथ। हम पूरी तैयारी कराएंगे आपको। बहुत लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो लोग जुड़े हुए हैं उनका रिस्पॉन्स बहुत अच्छा आ रहा है। तो इसे बस आपको इतना ही करना है। अगर लेक्चर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए हमारे साथ। Till then bye bye, good night.